नमस्कार बच्चों, मैं doctor jitendra kumar Marothia, associate professor इतिहास विभाग, सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर। द्वितीय वर्ष कला इतिहास विषय राजस्थान का इतिहास। बच्चों, पिछले बार में मैंने आपको बताया था कि राजस्थान का इतिहास क्यों इम्पोर्टेंट है और प्रतियोगिता परीक्षा की दृष्टि से और अन्य कार्य इसकी दृष्टि से। मार्च मा, राजस्थान के मूल निवासी होने के नाते हमको यहाँ के सांस्कृतिक, यहाँ की शिक्षा, यहाँ के दुर्ग, यहाँ की कला, यहाँ के राजनीतिक वातावरण और यहाँ लंबे समय तक दिल्ली के साथ संघर्ष किया हुआ विभिन्न राजाओं द्वारा और उनका विद्या अनुराग, उनका राष्ट्र प्रेम, उनकी देशभक्ति, चूँकि वो इतिहास के कर्णधार रहे हैं, इसलिए उनका ज्ञान होना हम विद्यार्थियों को बहुत आवश्यक है। लेकिन राजस्थान के इतिहास को जानने से पहले बच्चों एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि किसी भी इतिहास को जानने के लिए ये आवश्यक हो जाता है कि हम स्रोतों का अध्ययन करें। स्रोतों के बगैर इतिहास का अध्ययन की कल्पना ही अधूरी है। मानते हैं कि राजस्थान प्राचीन काल से ही भारत की गौरवपूर्ण इतिहास की, के सृजन में बहुत सहयोगी रहा है और ये सच भी है। छोटी बड़ी रियासतें में विभाजित था, लेकिन उन रियासतों का अपना अस्तित्व था, अपना सांस्कृतिक पक्ष था और उस सांस्कृतिक पक्ष और उस, उस, उस अस्तित्व के कारण ही उन्होंने बड़े-बड़े समृद्धशाली शक्तियों से मुकाबला किया और यहाँ तक कि विदेशों से आए इस्लामिक शक्तियों का भी मुकाबला किया। और इन रियासतों का अपना इतिहास अलग-अलग हो सकता है, लेकिन पूरे राजस्थान का एक सामान्य इतिहास, एक परंपराबद्ध इतिहास अध्ययन करें तो हमको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मौलिक या कॉमन चीज़ नजर आती है। पृथ्वीराज रासो से शुरू होते हैं और उसके बाद में प्रजामंडल तक का इतिहास है। लेकिन मैंने आपको अध्ययन किया था कि नव पाषाण, पाषाण, मत्स्य युग, मैथिल युग, महा महाकाव्य में राजस्थान, इन सब का हमको सिलेबस इस पाठ्यक्रम में अध्ययन करना पड़ेगा। जहाँ तक स्रोत, चूँकि इतिहास को, राजस्थान के इतिहास को लिखने का एक जो है माध्यम है और आधुनिक इतिहासकारों ने इसको बहुत अच्छी तरीके से लिखा है, लेकिन उसके बावजूद हम मोटे तौर पर इतिहास सोर्सेज को दो भागों में विभाजित करते हैं, साहित्यिक स्रोत और पुरातात्विक स्रोत। अब यहाँ पर हम राजस्थान के इतिहास की बात करें तो हम इसको मोटे तौर पर या साधनों का जो स्रोत के साधन हैं उसको हम तीन चार भागों में विभाजित कर देते हैं। पहला बात आता है पुरातात्विक स्रोत, दूसरा आता है पुरालेखीय स्रोत, तीसरा आता है ऐतिहासिक साहित्य और चौथा आता है स्थापत्य चित्रकला, और फिर लास्ट में पांचवा जो भाग आता है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है अब लिए, और वह आता है आधुनिक इतिहास ग्रंथ एवं इतिहासकार। वर्तमानकालीन प्र-, प्रकाशित ग्रंथ, पत्र पत्रिकाएँ, रिपोर्ट, अप्रकाशित ग्रंथ, इन सब की बात अगर हम करें तो ये आधुनिक उसमें लिया जाएगा। जिन्होंने पूर्व में पुरातात्विक स्रोतों, साहित्यिक स्रोतों, इनको आधार बनाकर उस पूर्ण संकल्पना को, इतिहास लेखन की संकल्पना को, इतिहास के मूल तथ्यों को हमारे सामने प्रकट करने की संकल्पना को पूर्ण करने का प्रयास किया है। तो इसलिए पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोतों के अलावा पुरालेखीय भी है और इन सब का हम अध्ययन करेंगे। पुरातात्विक स्रोत जो पुरातन चीज़ें हैं उनका, जैसे मृदभांड, दुर्ग, मंदिर, मूर्तियाँ, ये पुरालेखीय स्रोत शिलालेख हैं, बिजोलिया का शिलालेख है, श्रृंगी ऋषि का शिलालेख है, रणकपुर प्रशस्ति है, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति है, राय सिंह प्रशस्ति है, आमेर का लेख है, राज प्रशस्ति है, फारसी शिला है, इसके अलावा फारसी शिलालेखों के भी अध्ययन है। फिर साहित्यिक स्रोतों में संस्कृत साहित्य का अध्ययन करेंगे और संस्कृत साहित्य के साथ साथ में ख्यात साहित्य का अध्ययन करेंगे। ख्यात नैणसी की ख्यात, बांकीदास की ख्यात, ये बहुत इंपॉर्टेंट रखती है और दयालदास की ख्यात भी है बहुत। और नैणसी को क्यों भारत राजस्थान का अबुल फजल कहा संज्ञा दी गई, मुख्य स्रोत माना गया उसको आधुनिक मध्यकालीन राजस्थान का। फिर राजस्थान भाषा में जो ऐतिहासिक साहित्य लिखे गए, जो मूलतः राजस्थानी भाषा में लिखे गए, वो क्षेत्रीय भी हो सकते हैं और पूरे राजस्थान पर भी हो सकते हैं। उनको, उनका हम अध्ययन करेंगे कि उन्होंने किस प्रकार से इतिहास लेखन को सहायता प्रदान की। यह एक बात बहुत आती है, जब इस्लाम का भारत में आगमन हो गया और उसके बाद में सत्ता स्थापित की उन्होंने बारहवीं शताब्दी बाद में, तो फिर धीरे धीरे तुर्की और फारसी भाषा में लिख हुआ। मुगल वंश में हम देखते हैं अधिकांश ग्रंथ फारसी भाषा में लिखे गए। तो फारसी भाषा में जब उन्होंने लिखे गए और राजस्थान के साथ में उनका संघर्ष, संपर्क और सहयोग की नीति रही, तो किस प्रकार से फारसी भाषा में लिपिबद्ध साहित्य लिखा गया और उन अलग अलग राजाओं के समय में या तो खुद राजा ने अपनी आत्मकथा लिखी, तब राजस्थान की चर्चा की, राजस्थान के राजाओं की सेवाओं की की, राजस्थान के राजाओं के साथ संघर्ष की स्थिति की, राजस्थान के युद्ध के मैदानों की की, यहाँ की आबो हवा की की गई, यहाँ के सांस्कृतिक पक्ष की गई, यहाँ की स्वामी भक्ति और वीर गाथाओं का भी उन्होंने वर्णन किया। इस प्रकार से ये रही। फिर इन सबको वर्णन के साथ में अब आ जाते हैं हम, जिसकी मैं आपको बात कर रहा था, आधुनिक पक्ष की। तो आधुनिक इतिहास में, साहित्य ग्रंथ में किस प्रकार से आधुनिक इतिहासकार इस प्र, अपनी इस व्यू रचना, अपने इस इतिहास लेखन को करते हैं। और बहुत है, जैसे वीर विनोद श्यामल दास की हम बात करें हैं, सूर्यमल विष्णु की बात करें, जो कवि श्यामराम दास है उनकी हम बात करते हैं, और हरिचंद गौरीशंकर हीराचंद जो ओझा हैं उनकी हम करें, जगदीश सिंह जी गहलोत हैं, रामनरेंद्र जी रत्नू हैं, एवं मुंशी देवी प्रसाद है, उनके भी बहुत इंपॉर्टेंट रहते थे। और साथ ही साथ जो अभी लेखागारी स्रोत हैं, यानी विभिन्न राष्ट्रीय अभिकला लेखागार हुआ, चाहे बीकानेर का अभिलेखागार हुआ, या कई जगह पर जो संग्रहालय स्थापित हैं, वह भी आज की तारीख में इतिहास को जानने के स्रोत हैं। तो हम उन चीज़ों का भी अध्ययन करेंगे जो आधुनिक एक तरीके से पुरातन उन्होंने पुरातनिक स्रोतों को या साहित्यिक, पुराने साहित्यिक स्रोतों को संग्रह करके रखा हुआ है, जिनको हम अभिलेखागार या आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस कहते हैं। और पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत जो पुराने हैं, प्रथम दृष्टया स्रोत हैं, उनका भी हम इसमें अध्ययन करेंगे। तो स्रोत बड़े इम्पोर्टेंट हैं इतिहास लेखन में। अब बच्चों, जैसे आपने पृथ्वीराज विजय सुनी, वीर विनोद का नाम सुना, पृथ्वीराज रासो का नाम सुना, तो ये ऐसे इस तरीके के नैणसी की ख्यात है, दयाल देव की ख्यात है, तो ये राजस्थान के इतिहास के लिए। अब अगले मैं जो बताऊंगा तो मैं इसको क्लासीफाई करके बताऊंगा कि किस विषय के लेकर किस कौन से लेखक ने कौन सी रचना लिखी और किस काल में लिखी और उसकी विषय वस्तु क्या थी, उस पर हम अध्ययन करेंगे मोटे तौर पर। आज मैंने आपको स्रोतों का introduction देने का कोशिश किया कि स्रोत राजस्थान के इतिहास में क्या इंपॉर्टेंस रखते हैं और उनकी आवश्यकता क्यों है। धन्यवाद।